जेहिं दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए जूनियर हाई स्कूल साहएक अध्यापक भरती परिक्षा के लिए प्रैक्टिस सेट छे हिंदी भासा का ये प्रैक्टिस सेट है इसके पहले पांच अपलोड हो चुके हैं तो वहाँ से आप देख सकते हैं और बहुत ही महत्तुपोन ये अपनी कॉस्चन है तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें अगर आप चैनल पर पहली बारा ह आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरू बताते जाएं नरियन्दर सर्मा सेह मंगल संंस्मन या रगवीर सहाय रामधारी सेहंदिनकर मिट्टी की बारात किसकी रचिना है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है सिव मंगल सें समन यानि की विकल्प नंबर C आपका यहाँ पर राइट आंसर है 2019 का ब्यास सम्मान किसे प्रदान किया गया तो 2019 का जो ब्यास सम्मान दिया गया था यह किसको दिया गया था यह आपके लिए यहाँ पर बताना है question number 2 का आपका जो right answer है भै क्या है आपका यहाँ पर सही answer तो नासरा सर्मा आपका यहाँ पर विकल्प number C right answer होगा question number 3 यहाँ पर पूंचा हिंदी में प्रथम सरस्वती सम्वान किसे प्रदान किया गया था इंदी में प्रथम सरस्वती सम्वान हरिवन सराय बच्चन गोविंद मिस्तर रामविलास सर्मा या प्रदमा सची देवा तो किसको प्रदान किया गया था तो तीन का right answer है हरिवन सराय बच्चन यानि कि विकल्प number 1 आपका यहाँ पर सही answer है कॉश्चन नमबर 4 आपसे यहाँ पर पूचा है भारती साहित्त का सबसे बड़ा साहित्तिक पुरषकार कि से माना जाता है तो भारत भारती को माना जाता है या ब्यास या ग्यानपीट या सरस्वती तो यह आपके चार विकल्प हैं Question number 4 का Right Answer बताना है भारत्य साहित्य का सबसे बड़ा साहित्य क्पुरुषकार किसे माना जाता है तो 4 का Right Answer ग्यान पीट, विकल्प नमबर आपका यहाँ पर Be Right Answer है Question नमबर पाँच आपसे यहाँ पर पूचा है क्या पूचा है वतूता कजूता तथा लाक की नाक महंगू की टाई किसकी जे किरती हैं आपके लिए बताना है तो एक किरती किसकी हैं सर्वेस्वर द्याल सक्सेना आलोक धनवा या रगवीर सहाय या जगदीश गुप्त तो question number 5 का right answer है सर्वेस्वर द्याल सक्सेना यानि की विकल्प number 1 आपका right answer है कभी और उनकी रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है तो सही नहीं है पूँचाए आपसे सिवराज भूसन भ या परिमल सुरकांतरपाथी नराला और उद्धाव सतक भारतेंदू हरिस्चंद्र तो कौन सा जोड़ा है जो सही नहीं है तो छे का right answer है उद्धाव सतक भारतेंदू हरिस्चंद्र ये आपका सही नहीं है question number 7 आपसे यहाँ पर पूँचा निम लिखेते कभियों में से ग अत्मा गांधी जी ने किस कभी को दिया है तो question number 7 का right answer है मेतली सरण गुप्त यानी की विकल्प नमबर सी right answer है question number 8 आपसे पूँचा है ब्यास पुरुसकार से सम्मानित उपन्यास ना भूतो ना भुस्तियती किस लेखक की रश्चना है नरेंद्र कोहिली या रामद्रा सम देखिए ब्यास सम्मान से सम्मानित उपन्यास है और इसके जो लेखक है वह नरेंद्र कोहिली है तो विकल्प नमबर एक आपके या पर सही answer होगा question number 9 आपसे या पर क्या पूँचा है तो question number 9 पूँचा है या पर देख लेते हैं कि कि किस कभी को कभीयों का कभी कहा जाता है धर्मबीर भारती रगबीर सहाई समसेर बहादूर सें या सर्विस्ट द्याल सक्सेना question number 9 का राइट आंसर है समसेर बहादूर सें समसेर बहादूर सें को कभीयों का कभी कहा जाता है तो विकल्प नमबर भी आपके या पर सही answer है question number 10 आपसे या पर पूँचा है भासा अब है सादन है जिसके द्वारा मनुस्त अपनी विचार दूसरों तक भली भाती पर गट कर सकता है ये कथन किसका है ये कथन बताना है महावीर प्रसाद दुबेदी रामचन सुकले कामता प्रसाद गुरू या किसोरी लाल वाच्विय तो question number 10 का right answer है ये कामता प्रसाद ये क्या है कथन है यानि की विकल्प number B आपका right answer question number 11 हिंदी की आदी जननी कौन है पाली है अब्रन्स है संस्क्रित है या प्राक्रित है तो question number 11 का right answer हिंदी की आदी जननी कौन है तो 11 का right answer है आपका संस्कृत विकल्प नमबर आपका भी यहाँ पर सही आंसर है इनमें से क्या कवीता की पदों में सक्कृता और प्रभावसीलता लाता है तो कौन लाता है छंदे, काब विगोण, अलंकार या रस तो क्वेश्चन नमबर बारा का राइट आंसर बताईए इनमें से क्या कवीता की पदों में सक्कृता और प्रभावसीलता लाता है तो बारा का राइट आंसर है काब विगोण विकल्प नमबर C आपका हैं पर राइट आंसर है धर्मियोग पत्रिका के सरस्वी संपादक थे तो धर्मियों को पत्रिका के जो संपादक थे वह कौन थे ये आपके लिए बताना है question number 13 में right answer क्या होगा तो 13 का right answer है इस पत्रिका के जो संपादक थे धर्मिबीर भारती थे विकल्प number D right answer है तो question number 14 का सही answer बताना है तो 14 का right answer है हिंदी की प्रथम गद्धिकार लल्लू लाल विकल्प number B आपके हैं आपके हैं पर सही answer है question number 15 क्या पूँचा या है question number 15 है आदुनिक हिंदी सायत की पहली आत्मकता के लिखक कोन मानी जाती है question number 15 का right answer बताना है तो स्याम सुंदर्दास बागू स्याम सुंदर्दास विकल्प number 1 right answer है निमने लिखेते में किसूरी लाल गोस्वामी रचित कहानी कौन सी है प्लेग की चुडेल इंदुमती पंडित और पंड़तानी जारा वर्स का समय तो किसूरी लाल गोस्वामी जी की जो रचित कहानी है प्लेग कौन सी है तो सोला का right answer है इंदुमती इंदुमती यानि की विकल्प number C आपका सही answer है कौस्चन नमबर 17 है भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक बंगला भासा से अनुदित है नई चाल में ढली विद्या सुन्दर या कभी वचन सुधा या चंद्रवली तो कौस्चन नमबर 17 का right answer है आपका यहाँ पर विकल्प number C विद्या सुन्दर विद्या सुन्दर आपका यहाँ पर सही answer है बिल्कुल सही नुतन ब्रम्चारी को, त्यागपत्र को, तितली को या परिक्षगुरू को किसको माना जाता है? हिंद्य साइत का सबसे परिक्षगुरू को माना जाता है? महादेई बर्मा, मुंसी प्रियमचंद, रामधार सेंदिनकर, सवित्रकुमारी चोहान तो 19 का right answer है आपका मुंसी प्रियमचंद यानि की विकल्प नंबर सी आपका right answer है जूंटा सच की लेखक कौन है यासपाल है विश्णुम प्रिभाकर, कवीर या मेतलिसन गुप्ते तो 20 का right answer है कि जूंटा सच की जो लेखक है वह यासपाल है कौन है यासपाल आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक right answer होगा विकल्प नंबर एक right answer है कौस्चन नंबर 21 है हरी घास पर चणबर किस कभी का काब्ब संगरा है तो किस कभी का हरी घास पर चणबर अग्गे रामबला सर्मा मुक्तिबोध या भारत भूसन अग्रबाल तो एक किस का सही answer है विकल्प नंबर एक या निकी अग्गे आपका यहाँ पर सही answer है अग्गे बिल्कुल चाही यसे гृसन नमबर पूचा है मैतिली सन्रंग अग्ब्प्त का संबंद आधुने काल के किस योग से है चायवादि योग से चायवादित्तर अद्प्तर योग से शुखली योग से अधुवेदि योग से तो कौशन नमबर लाइस का सही answer बताईए अहाँ पर मैतिली सन्रं का अन्य नाम है तो क्या है स्टोने काल है सिंगार काल है और दभाव काल है या संक्रानती काल है तो रीतिकाल का अन्य नाम पूंचा है तो तेश का सही आंसर होगा आपका सिंगार काल यानि कि विकल्प नमबर सी आपका राइट आंसर है question number आपका 24 क्या है जब मैं था तब हरी नहीं अब हरी है मैं नहीं सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देख्या माही उप्रयोक्त दोह में अंधियारा और दीपक किसके पृतिक हैं अंधेरे वा प्रकास के अज्ञान और ज्ञान के बुरे और अच्छे के पिरभू और प्राप्ति के तो इसमें अंधियारा और दीपक ये जो पृतिक हैं वा किसके हैं तो ज्ञान और अज्ञान की तो विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है या लकुटी ये रस्खान की है किसकी है रस्खान आपसी यहाँ पर पूँचा हिंदी का कौन सा हिंदी का कौन सा प्रेमाख्यान कभी एक नेतर से भी हिन था एक नेतर से भी हिन था इस्वरदास, कुतुबन, सेख नभी या जाइसी तो बहे कौन से कभी है तो यहाँ पर Q26 है और राइट आंसर है जाईसी यानि की विकल नंबर D राइट आंसर Q27 नमिलिकत में ऐसे कौन ग्यानसरी साखा की कभी है रहीम दास, कबीर दास, मलिक मुहम्मद जाईसी या तुलसी दास Q27 का अंसर बताना है तो 27 का आपका जो सही आंसर है ग्यानसरी साखा की कभी है पूँचा है तो 27 का सी राइट आंसर है कबीर दास question number 28 क्या पूँचा गया है कभीर ने समान सुधार की अंतरगत किसका उपदेश नहीं दिया तो किसका उपदेश नहीं दिया पूँचा है आप सी हाँ पर तो किसका नहीं दिया समान सुधार के अंतरगत किसका उपदेश नहीं दिया है कबीर जी ने 28 का सी राइट आंसर है इस तरी प्रोष की समानिता विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है 29 वा कॉस्चन पूशा है नमलकेत में से कौन अश्ट चाप का कभी है मीरवाई रस्खान सूरदास या विद्यपती 29 का सही आंसर बताना है तो 29 का सही आंसर होगा ये जो अश्ट चाप का कभी हैं सूरदास आपका सही आंसर होगा तो 29 का भी राइट आंसर है कभीर दास की भास कौन सी थी ब्रज, कन्यो, जी, खळीवो लिय, सदुखडी तो आपका त्यसका राइट आंसर है जो त्यसका सभी के लिए पता है कि कविदास की जो भासा सीथा दुखडी आपके यहाँ पर विकल्प नमबर डी राइट आंसर है बारे पक्षी बोली ही बहु भाखा और करही हुलास देखिये साखा प्रियुक्त पंतियों की रचेता कौन है कवीर है घनानन्द है जाईसी यह कुतुबन इन पंतियों की रचेता बताने है इस पंति के जो रचेता है वै कौन है तो एक त्यसका सभी आंसर है जाईसी Q32, पूंचा है, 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 आंसर होगा question number 34 पूँचा हिंदी सब्द सागर का पिरकासन किस अंस्था ने किया था तो हिंदी साहित सम्मिलन ने इंडियन प्रेस या नांगरी पिरचाड़नी सभा या राष्टवासा परिशत तो 34 का सही आंसर है विकल्प नंबर बी आनिकी नांगरी पिरचाड़नी सभा question number 35 क्या पूँचा है किस साहित इतिहास के लेखक ने काल विवाजन में कभियों के नाम का सरवाद को पियोग किया है तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा इनमें से वै कौन सी रचिना है जिसे मूलता हिंदी सब्द सागर की भूमिका रूप में लिखा गया था किन्तु बाद मूँँ उससे स्वतन्तर ग्रंथ बना दिया गया तो आपके हैंपर जो 36 का सही आंसर होगा वै क्या है तो 36 का सही आ लेलित्यत्वर इंदोई इंदोस्तानी नामा के हिंदी साहत के इतिहास ग्रंत के लेखक का नाम बताना है सभी के लिए पता होगा बहुत ही महत्पूर्ण कॉस्चन है ए और इसके जो लेखक हैं वह कौन है तो 37 का राइट आंसर गारसा दातासी विकल्प नमबर एक पंड़त बनारसी दास दोरा लिखेत हिंदी की पहली आत्म कता का नाम बताना है तो अर्द कता चांद सूरज के बीरन मेरा जीवन पर वाहे या मेरी आत्म कहानी तो 38 का सही आंसर है विकल्प नमबर एक अर्द कता आपका सही आंसर है बिलकुल सही बोली का चेतर जब थोड़ा विक्सित हो जाता है और उसमें साहित की रचिना होने पर वहे क्या बन जाती है यह ब्रज भासा बन जाती है लिपी उपभासा या चेतरी भासा तो यह क्या बन जाती है यह आप से पूंचा है चालिस में तो चालिस का सही आंसर है यह बन जाती है उपभासा कॉस्चन नमबर 41 पूंचा है कि सिंदी भासा का संबंद किस्से है पैसाची से मगही से ब्राचड से यह स्वर से नहीं थी तो question number 41 का answer होगा सिंधी भासा का संबन्द के से 41 का आपका ब्राचड right answer है 42 है question number 42 हिंदी भासा राज्य के अंतरगत कौन सा राज्य नहीं है उत्तर प्रदिश जारकंड बिहार या महराष्टे तो सभी के लिए पता है क्या होगा right answer 42 का महराष्टे आपका सही answer यहाँ पर होगा question number 43 यहाँ पर पूँचा गया है 43 वा question क्या पूँचा है तो भासा की सारतक लगुत्त में काई है सब्द है द्वनी है पद है अबाक्त है एक question आपका महत्तोपूर्ण है question number 43 की भासा की सारतक लगुत्त में काई है तो 43 का सही answer है सब्द क्या है सब्द आपका right answer कारली हिंदी की भासा कैसी होनी चाहिए तो अभिदात्मक होनी चाहिए ब्यंजनात्मक होनी चाहिए लक्षणा से युक्ते या अभिदालक्षणा में सुरित तो जो यहाँ पर 44 का सही answer है भै अभिदात्मक होनी चाहिए अभिदात्मक तो विकल्प नंबर एक right answer है question number 45 भासा है भासा क्या है यह आपके लिए बताना है question number 45 में भासा है तो आपका सही answer है यहाँ पर 45 का विकल्प नंबर एक अर्जत संपत्ती भासा क्या है अर्जत संपत्ती विकल्प नंबर एक right answer नमलकेत में से कौन सा बढ़न दुईगुण ब्यांजन के अंतरकत आता है कौन सा बढ़न है जो दुईगुण ब्यांजन के अंतरकत आता है तो 46 का सही answer है आपका क्या होगा right answer आपका यहां पर जो दिया गया है विकल्प नंबर C आपका right answer होगा अंगला question है पहुआरी इन्वेसी किसे बोली से संबंदे थे ब्रिज बंदेली खड़ी बोली आप दी तो आपका 47 का सही answer है यह जो संबंदे थे किस से है बंदेली से तो विकल्प नंबर C आपका यहां पर right answer रामचरित मानस कितने कांडों की रचिना है 6, 9, 7 या 8 है तो आपका यहां पर right answer है 48 का यहां पर right answer है रामचरित मानस कितने कांडों की रचिना है तो 48 का आपका यहां पर 7 right answer है यानि की विकल्प नंबर भी राइट आंसर है ये कांकी में अन्विती अवस्ता संक्लन्त्रय की अंतरगत काल इस्थान की साथ किस की निर्वाह की गढ़ना की जाती है तो किस की निर्वाह की गढ़ना की जाती है पात्र प्रकरी कारी या पता का तो आपका हैं आपर हैं उननचास का विकल्प नमबर आपका B यानि की कार्य आपका यहां पर right answer है 49 का B राइट अंसर है 50 वा कोस्चिन है जयसंकर प्रसाद कृत अरवसी किस बिढ़ा की रचना है गीती कावे नाटक पिरगीत या चमफू कावे तो 50 का सही आंसर है क्या है राइट आंसर? 50 का विकल्प नमबर आपका यहाँ पर D राइट आंसर है चमफू कावे question number in count पूँचा है अब ब्रंस का मुख चंद कौन सा है दोहा, कुंडलिया, बरवया या सवया तो question number in count का आंसर बताईए यहाँ पर अब ब्रंस का मुख चंद है तो in count का right आंसर है विकल्प number 1 आनि की दोहा आपका यहाँ पर सही आंसर है आगरा का बोली छेतर है अविदी, ब्रिज, खड़ी बोली, 36 गड़ी तो आपका यहाँ पर बाउन का जो सही आंसर है बहे क्या है तो बाउन का आपका right आंसर यहाँ पर विकल्प number C आनि की ब्रिज आपका right आंसर है अंगला question है परमात्मे प्रिकास की रचिनकार कौन है, रामसे है, हमचंद्र है, योगिंद्र है, मीरुतुंग है तो त्रेपन का आपका जो right answer है, त्रेपन का right answer आपका यहाँ पर विकल्प number B यहाँ पर right answer है, योगिंद्र आपका right answer होगा सजन सकार जाएंगे, नियन मरेंगे, रोई, उक्ती है, अमीर खुसरो, दादुदयाल, कबीर, रहिम, इ उक्ती किसकी है तो चंगण का आपका जो सही answer है, वहे आपका यहाँ पर right answer, चंगण का विकल्प number 1, अमीर खुसरो अमीर खुसरो, आपका यहाँ पर सही answer है, बहुत बढ़िया विकल्प number 1, right answer है, इनमें से जो अनुप्रास अलंकार का लक्षण ना हो, उसे चांटिये तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है, उसका लक्षण नहीं आपर, कौन सा नहीं है, तो पच्पन वा कॉस्चन है, तो बताईए यहाँ पर चांटना है, तो कौन सा होगा right answer तो पच्पन का आपका पंती की संपूनत्या आविरती यह जो है, आपका विकल्प number C, right answer होगा, कौस्चन नमबर 56 है, बढ़नों की एक से अधिक बार आविरती किस अलंकार मों होती है, उपमा लंकार, अनुप्रास अलंकार, रूपक अलंकार या स्लिस लंकार, तो पच्पन का right answer है, अनुप्रास अलंकार यानि की विकल्प number C, आपका यहाँ पर right answer है, अंगले कौस्चन ने शुरूता के लिए किस सर्वनाम का उप्योग किया जाता है, तो उत्तम पुरुस्वाचक सर्वनाम, मद्यम पुरुस्वाचक सर्वनाम, अन्य पुरुस्वाच बाचक सर्बनाम या उप्रोक्त सभी गलत हैं तो question number sun town का आपका जो सही answer है वहे आपका यहाँ पर मद्यम पुरुस बाचक सर्बनाम विकल्ब नमबर B आपका यहाँ पर सही answer है बालक इस पुस्तकालाय में पढ़ रहा है बाग्य में खालिस्तान किरिया है संयुक्त अकर्मक सहाइक सकर्मक तो अंठाउन का answer बताना है इसमें कौन सी किरिया है तो अंठाउन का आपका जो सही आपका इहां पर अनधीर्त यानि की विखवत नंबर डिया आपका राइट आउगा इनले से गलत वरतनी का सब्द कौन से है, गलत वरतनी का सब्द बताना है तो 60 का राइट आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर आपका यहाँ पर 60 का गलत वर्तनी का सब्द है आधीन आधीन यानि की विकल्प नमबर एक राइट आंसर है निमलकित में कौन संचारी भाव नहीं है नहीं है निर्वेद या अमर से संका या भक्ती तो question number 61 का सही आंसर बताना है तो 61 का सही आंसर है निमलकित में ऐसे कोन संचारी भाव नहीं है तो 62 का आपका भक्ती विकल्प नमबर D आपके है आपर सही आंसर है धीरे धीरे का समास है द्वन्द कर्मधाराए या अव्यवि भाव या दिगू समास तो 62 का सही आंसर आपक कह बताना है विकल्प नमबर B आपका राइट आ तो पुस्ट पांजली का यहाँ पर करना है कौन सा होगा राइट आंसर 63 में बताईए इसमें सही संदी विच्छित, 63 में आपके लिए बताना है तो 63 का राइट आंसर होगा पुस्ट पे रहना अंजली आपका राइट आंसर है तो विकल नमबर एक राइट आंसर, विध्या कर्मक बाक में कर्मकारी ये विवक्ति को किस पद के सांथ प्रयुक्त होती है तो आपका 65 का सही आंसर है विकल्प नंबर C आनि की गोण कर्मकारी के सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है तत्सम सब्द पूँचा है तो 66 का सही आंसर है कि तत्सम सब्द में आपका हो जाएगा 66 का अगनी विकल्प नंबर D राइट आंसर है आंसु का तत्सम रूप निमलिकित में ऐसे कौन सा है तो आपका यहां पर जो 67 का सही आंसर होगा आंसु का तत्सम रूप कौन सा है तो आ जब पानी बरसता है कौन सा बाक के है संग्या बाचा के किरिया विसेशन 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 वि ही हें तो एनत्तर का सही आंसर होगा आपका विकल्प नमबर है कौन सी है को स्थर का सही आंसर है कुत्यूब मुस्तरी आपका यहाँ पर विकल्प नमबर एक राइट आंसर है बिलकुल सही question number आपका 71 है सरहपा का संबंद निम्न में ऐसे किस्से है सिद्ध साहत नास साहत रासु का बे या जियन का बे तो 71 का सही आंसर आपका यहां पर होगा सरहपा का जो संबंद है बहे किस्से सिद्ध साहत तिसी तो विकल्प नंबर एक right answer है निम्न खित में से कौन अश्ट चाप के कभी नहीं है सूरदास नंददास कुम्बंदास या सुन्दरदास तो 72 का सही answer है अश्ट चाप के कभी नहीं पूंचा है आपसे यहां पर तो नहीं में आपका हो जाएगा सही answer 72 का D यानि की सुन्दरदास सुन्दरदास आपका यहां पर सही answer है ओग सब्द का परियाबाची क्या होगा तो बताएग ओग सब्द का परियाबाची क्या होगा तो आपका यहां पर तर का सही answer है धेर का तो विकल्प नंबर यह जो है आपका एक right answer है, नमलिकत में से सही कथन क्या है, तो यहाँ पर सही कथन आपके लिए बताना है, बता दीजे 4 विकल्प देगा है, क्या होगा right answer, सही कथन बताईए यहाँ पर तो आपका हैं आपकर जो सही answer है, जो तरका विकल्प number 1, उल्लाला मात्रिक चंद है, सही कथन है तो विकल्प number 1, आपके हैं पर सही answer है 75 का सही answer बताई मात्रिक चंदों मात्रा कितने पिरकार की होती है 3, 4, 2, 5 तो आपके हैं पर सही answer है, यहाँ पर मात्रिक चंदों मात्रा कितने पिरकार की होती है तो आपके 75 का right answer है आपका यहाँ पर दो पिरकार की होती हैं दो पिरकार की हैं आपका यहाँ पर सही आंसर है 75 का भी राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका क्या है देखे गध्यांस पर आधार प्रिशनों की सही उत्तर चुनना है तो यह आपका गध्यांस दिया जिसको यहाँ पर पढ़ लेते हैं डाक्टर रामकुमार बर्मा ने एतिहासिक एवं समस्या मूलत एकांक्यों की रचिना की है उनकी एकांक्यों का मूल स्वर आदर्सबादी है प्रेम, सेबा, उदार्ता, त्याग, बलीदान की भावनाओं से ओधप्रोथ इन एतिहासिक एकांक्यों में भारत के अतित गौरव को प्रस्तुत करती है राश्टिता की भावना जगानी का प्रियास किया गया है समस्या मूलक एकांक्यों में बर्माजी ने सिक्षत मदबर्य दमपतियों की अनिक समस्याएं प्रेम, स्यक, संदेश, दमभे, आदी को कथानक का विशय बनाया है किन्तु उनकी परिणती आदर्स में हुई है क्योंकि उनके एकांक्यों की नाय का अतियंतता अपने पती के सम्मान की रक्षा करती हुई दिखाई पड़ती है या था देश मीटाई की ललता और एक्ट्रेस एकांकी की नाय का प्रभात कुमारी अतिसाय आदर्सवाद दिता के कारण परमा जी के एकांकी एथार से दूर हो गए जान पड़े हैं किन्तु एकांकी सिल्प की द्रश्टी से वे हिंदी के योग परवड़ता के एकांकी कार माने जा सकते हैं आरम बे कोतुहल संकलन त्रय चरम सीमा आदी तत तो उनकी एकांकियों बड़ी सूक्छमता से बिद्धवान है रंगमंचेता अभिनेता के गुड़ों से भी उनकी एकांकी संपन है उसमें सरस्ता के सांसांत सिल्प की प्रोणता भी विद्धवान है बस्तुता एकांकी कला को चरम योवन पर पहुँचाने का सरे डाक्टर रामकुमार्मा को ही दिया जाता है यह आपका गद्ध्यांस था अब इससे संबंदित आपकी यहाँ पर कॉस्चन है उप्रयोक्त गद्ध्यांस का उचित सीरसक या उप्योक्त सीरसक क्या होगा तो 76 का राइट आंसर है आपका यहाँ पर 76 का विकल्प नंबर बी की डाक्टर रामकुमार्मा की एकांकी यह जो है इसका उचित सीरसक है कॉस्चन नंबर 77 है कि उप्रयोक्त गद्ध्यांस में प्रयोक्त सेली है तो यहाँ पर आपकी असी तक कॉस्चन जो यहाँ पर पूँचे गए है इसी गद्ध्यांस से पूँचे गए है तो देखे यहाँ पर उप्रयोक्त गद्ध्यांस में प्रयोक्त सेली कौन सी है तो यह आपके लिए 77 में बताना है तो सी राइट आंसर है अलूशिनात्मक्स याली हिस में असपलें संपादन मांगती है या इन में से कोई नहीं तो 89 का राइट आंसर आपके यहाँ पर विकल्प नंबर एक राइट आंसर है सफल है सफल है बिल्कुल कॉस्टिन नंबर 80 है परमा जी कि समस्य मूलक की कांधियों में चित्रन क्या गया है किसका चित्रन इसमें क्या गया है यह आपके लिए बताना है यहाँ पर किसका चित्रन क्या गया है तो आपका 80 का जो सही आंसर है बहे आपका यहाँ पर 80 का विकल्प नंबर एक सिक्षित मदवर्गे दमपतियों की समस्याओं का कॉस्चिन नमबर, 188 का सही आंसर आपके लिए बताना है, मातरा सवर को क्या कहती हैं? तो 188 का सही आंसर आपका यहां पर हैं समरूप जिसे ग्रेब फीम भी कहती हैं, समरूप आपका राइटा आंसर हैं कॉस्चिन नमबर है, 82 वर्ण तालिका के अनुसार रस्दिर्ग उप्लत क्या हैं? ये क्या हैं? ये आपके लिए बताने सुर हैं, मात्रा हैं, बेंजन हैं, विसरग हैं, चारवी कल्प देगा हैं तो 82 का सही आंसर होगा आपका ये क्या है? सुर हैं? तो 82 का आपका एक राइ आंसर है चक्रपाणी दर्षनार्थ पद में मानने समास कौन सा है कर्मधाराय अव्यविभाव या तत्प्रोस या बहु भी है तो question number 83 का सही आंसर होगा इसमें जो समास है मानने समास है 83 में भैसी है यानि कि अव्यविभाव समास question number 84 क्या पूँचा है यहाँ पूचा है प्रत्यारपण्ट सब्द में खालिस्तान अवपसर्ग लगा है प्रत्ति पर तो यह आपके चार विकल्प में इसमें आपके लिए उपसर्ग बताना है उपसर्ग कौन सा लगा है प्रत्यारपण्ट में तो आपका सही आंसर है यहांपर 84 का, विकल्प बगल्ब बी यानुकी पृति, आपका नहांपर राइट आंसर है, question number 85 सु सिख्षित में उपसर्ग है, तो बताईए पर है उ है, या सु है, या सी है, तो question number 85 का सही आंसर बताना है, 85 का right answer है विकल्ब नमबर आपका विल्गुल सरल question है सु आपका यहां पर right answer है रस निरूपन के परतम व्यक्ष्याता थी भरतमुनी थे भामाई थे दंडी भट लूललट तो question number 86 का सही answer बताना है तो रस निरूपन के परतम व्यक्ष्याता जो थे 86ी का सई आंसर है भरत मुणी विकल्प नंबर 1 राइट आंसर है अरंडे चंदरी का मोहावरे का आर्थ है जंगल की सुंद्री जंगल में मंगल या निस्प्रियोजन पधार्थ है या नरा ठक बनाव सिंगार तो यहाँ पर अरंडे चंदरी का महावर्या का जो अर्थ होगा 87 में बहोगा निस्प्रियोजन निस्प्रियोजन पधार्थ यानि की विकल्ब नमबर C आपका राइट आंसर है इन्में से कौन सा सब्द उच्च का समनार्थी नहीं है समनार्थी नहीं है उच्च का समनार्थी नहीं है तीला पड़ा शरेष्ट उठा हुआ तो कौन सा नहीं है पूंचा है तो नहीं में आपका तीला राइट आंसर होगा विकल्ब नमबर 1 अमर सब्द का विलोम क्या होगा कौस्चन नमबर 89 बताईए अमर सब्द का विलोम बताना है तो 89 का सई आंसर है आपका मर्थ आपका विकल्ब नमबर D राइट आंसर होगा कौस्चन नमबर है आपका 90 हमें प्रती दिन सुर नमस्कार करना चाहिए रिखान के सब्द को पहचानिए उपसरग, सर्वनाम अव्यब या आपका यहां पर कारक्ट तो यहां पर आपके लिए क्या है रिखान के सब्द को पहचानिए तो 90 की राइट आंसर होगा अवियब विकलब नमबर आपका यहांपर भी राइट आंसर है तदफव सब्द कौन सा है यापर अंधेरा रात्री पृकास चंड्रे चार विकलब दिये गया है नाइन्टीवन का राइटो 91 का सहित आंसर बताना है क्या होता राइट आंसर, तदफव सब्द पूचा है तो तदफव में आपका अंधीरा होगा right answer विकल नमबर एक लिखावट में प्रत्य कौन सा है अट है अवट है वट है आवट है तो बिल्कुल सही यहाँ पर आपका बिल्कुल सरल कोस्चन है लिखावट में प्रत्य पूंचा है तो आपका 92 का आवट right answer होगा लिखावट तो विकल नमबर डी right answer नमलिकित में इसे भावजचे बाके का चेन कीजिए भावजचे कौन सा है भावजचे बाके बताना है तो यहाँ पर 1392 का जो सही answer है बहे क्या है निमलकित में से भाव बाच्च बाक्च का चेन करना है तो उन लोगों से आज खेला नहीं जाता यह आपका कैसा है भाव बाच्च बाक्च के यहाँ पर विकल्प नंबर D राइट आंसर होगा रचना है पत्र है या प्रातना है या आज्या है तो लड़कियां एक बचन में करना है आपके लिए आपके लिए आपर तो 95 का सही आंसर बताना है तो एक बचन में आपका हो जाएगा लड़कियों का एक बचन में लड़की विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा इनमें से कौन सा सब्द विसेशन नहीं है भैवीत भीरू निर्वीक भाव तो आपके यहाँ पर सही आंसर है 96 का विकल्प नंबर आपके यहाँ पर भाव राइट आंसर है यह आपका पूंचा है बच्चा गया इस बाक्क में प्रियोक्त काल पहचान ये सामन भूत काल पूंड काल ये पूंड भूत काल ये सामन बर्तमान काल बच्चा गया बाक्क में काल पहचानना है तो 97 का सामन भूत काल आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा question number है आपका 98 अनिकार्थी सब्दे नांग का निमलकित में से एक अर्थ है रत है हाती पारा या मूख्च तो एक अर्थ बताना है इसका क्या होगा एक अर्थ है तो आपका यहाँ पर 98 का सी राइट आंसर है हाती हाती आपका यहाँ पर सही आंसर है question number आपका 99 पूँचा है क्या है अंडे सेना मुहावरे का अर्थ है अंडे सेना तो मुर्गियों का चूजा की उपर बैठना सौ लंबी होना सौ आत सिद्द कनना घर में बीकार बैठना तो question number 99 का सही आंसर होगा 99 का घर में बीकार बैठना विकल्प नंबर आपका यहाँ पर D right answer है सुद्द सब्द का चैन कनना है यहाँ पर सुद्द सब्द कौन सा है बैस सब्द बता दीजिए आप 4 विकल्प P आप कहाँ पर दिये गए है और सौ का सही आंसर है पूजा इसपद आपका विकल्प नंबर C right answer है बिल्कुल सही विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर C right answer है तो इस परकार अपनी यहाँ पर सौ कॉस्चिन कंप्लीट हुए क्यांसा लगाए यह वीडियो अपना प्रेक्टिस सेट 6 था इसके पहले 5 अप्लोड होगे है इस नाम से प्ले लिष्ट पर आप आप जाकर देखonter है और वहीं पर आपके हैं बहुत सारे तो वीडियो को लख कलने सभी लोग और अगर आप चैनल पर पहली आ राए हैं और इसी तरह कि और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सस्क्रइब कलने में लाइकन दबाएं और पर क्लिक करें ताकि और वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेर करना है और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी के लिए जैह झाल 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 झाल